तो आज की जो अपडेट है वो है राजीव गांदी सुपरेस पेसलिटी होस्पीटल की तरब से तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पले आप से रिक्वेस्ट है कि अगर आप नए है चाहें पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन को प्रेस करना ना भू कर लेते हैं कि eligibility criteria क्या है कैसे form को apply करना है age criteria क्या है और किस email id पे जो है form को send करना है तो सारी के सारी जानकारी हम यहाँ पर आपको देने वाले हैं तो बने रही है लांस्ताक इस वीडियो में हमारे साथ तो सबसे पहले आप देखने के राजीव गांदी सूपरेस पेसलिटी होस्पीटल सोसाइटी की तरब से है इसका website यहाँ पे दिया हुआ है बाकी advertisement नमर के बात करें तो 120 यहाँ पे दिया हुआ है सबसे important note की बात है कि कोई भी application form यहाँ पे ना ही online फिल करना है ना ही आपको offline भेजना है जो भी application form होगा वो PDF के रूप में आपको फिल करना है और वो email id पे send करना है उसके लिए हर एक post के लिए अलग-अलग email id यहाँ पे दिया हुआ है और कौन सा application form है कैसे बढ़ना है सारे के सारे detailed discussion यहाँ पे हम करने वाले है आज की वीडियो में तो सबसे important बात अगर मैं यहाँ बात करूँ तो यह contractual basis का job है यह 28 February 2021 तक आपको यहाँ पे job पे रखा जाएगा बाकि आपका अगर individual जो है satisfactory performance रहा तो आगे आपको extend कर दिया जाएगा उसके बाद आगे इसमें बात कर लेते हैं date की तो important date के बात कर तो opening date जो है application के 7 मई 2020 से start हो चुकी है उसके बाद 22 मई 2020 तक रात के भर सकते हैं अब यहाँ पे हम vacancy detail की बात कर लेते हैं कि इसमें जो है number of vacancy कितने है किस post के लिए है और फिर LGBT criteria इसका क्या है बाकि किस email ID पर भेजना है तो चलिए post code 1 की अगर हम बात करते हैं 20 इसके में दिया हुआ है कि name of post जो दिया हुआ है वो है assistant professor का specialty आप यहाँ पे देख सकते हैं बाकि number of post यहाँ पे देख सकते हैं किस में कितना post है market reservation भी यहाँ पे दिया हुआ है pay skill की बात करें तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा pay skill उसके बाद email id जो पे जो है application form इस assistant professor का किस email id पे भीजना है तो यहाँ पे इसको ध्यान से note कर लें इस email id पे आपको भीजना है बाकि अगले post की बात कर लेते हैं तो अगले post आप देख सकते हैं associate professor का है उसका जो है आपका number of post यहाँ पे दिया हुआ है pay skill दिया हुआ है इस email id पे भीजना है 8 post है इसमें बाकि आप detail यहाँ पे देख सकते हैं तो काफी सारे post निकाले हैं तो आप जिस भी post पे apply करना चाहते हैं उसका email id सब post के लिए अलग लग दिया हुआ है उसी पे उसका form फिल करके आपको send करना है तो बाकि आप यहाँ पे technician grade 1 का देख सकते हैं कितने post हैं उसके बाद आपका किस email id पे भीजना है उसके बाद technician grade 2 की बात करें तो कितने number of post देख सकते हैं उसके बाद आपका जो है यहाँ पे paste किल दिया हुआ है और इस email id पे आपको इस form को fill करके send करना है बाकि आप dietician का देख सकते हैं फार्मासिस्ट का देख सकते हैं इसी तरह सारे post दिया हुआ है यहाँ पे जो है office superintendent का दिया हुआ है उसके बाद आप इसके email id को भी देख सकते हैं तो ध्यान से आप जिस भी post के लिए apply कर सकते हैं यहाँ पे जाकर के और यहाँ पे आप देख सकते हैं आगे कि social worker का है LDC का है तो काफी सारे post हैं आप कि इसी भी post के लिए eligible है तो आप जो है यहाँ पे apply कर सकते हैं बाकि इसका कोई form भी नहीं रखा गया तो इसकी चिंता नहीं है आप अराम से apply कर सकते हैं अब देखिए अगर हम बात करें कि name of post जो assistant professor के लिए क्या educational qualification essential यहाँ पे दिया हुआ है पूरा का पूरा आप द्यान से इसको अगर यह form fill करना है तो आप fill कर सकते हैं बाकि आप यहाँ पे age limit इसकी देख सकते हैं इस post के लिए 55 years तक रखी गई है और age lexation, H-C-H-T, O-B-C, departmental candidate, बाकि आप किसी भी category से हैं तो आपको age lexation यहाँ पे मिल जाएगा उसके बाद आगे हम बात करते हैं अगले post के अगले post की अगर हम बात करें तो यह associate professor इसका जो है educational qualification आपका essential यहाँ पे दिया हुआ है उसके बाद experience यहाँ पे दिया हुआ है तो जितने भी post है उसके लिए आपका देख सकते हैं इस limit 60 years दिया हुआ है और बागी category वाज आप यहाँ पे देख सकते हैं तो easy language में सारा का सा सारा कुछ दिया हुआ है educational qualification अगर हम professor post के लिए देखें तो यहाँ पे essential क्या माँगा है और experience यहाँ पे क्या माँगा है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सारा का सारा push जितने भी है उसके लिए दिया हुआ है medical officer का इसी तरह दिया हुआ है आप देख सकते हैं उसके बाद nursing university यह सब essential essential का मतलब यह जरूर यह ठीक है essential इतना तो होना चाहिए आपके पास उसके बाद experience जो है यहाँ पे दिया हुआ है experience क्या क्या आपको होना चाहिए बाकिया page limit यहाँ पे देख सकते हैं सारा के सारा दिया हुआ है काफी सारे post हैं यहाँ तो आप किसी ने किसी post के ल link मैं description में दे दूँगा जहां से आप direct notification चाहें तो वहां से भी download करके देख सकते हैं बाकि काफी सारे post हैं यहाँ पे तो आप यहाँ पे notification एक बाद करके जरूर पढ़ें उसका important instruction के अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो भी instruction दिया है कि आप इसके official website के बारे में बताया है यहाँ पे जितने हैं सारे के सारे important point आप पर सकते हैं खुछ से download करके बागे आप देख सकते हैं कि no other mode submission of application shall be accepted except email तो email address से ही cable और cable email पे ही भी भेजना है इसको ठीक है बागे आप यहाँ से देख सकते हैं कि जो भी successful conditions होगा will be required to submit eligible self-attested copies of the document यानि अधार card, print out of the application, email यहाँ सारे email पे आपको भीजना है तो आप ध्यान से इसको पर लें apply करने से पहले उसका कोई examination भी यहाँ पर नहीं रखा गया mode of selection की बात करें तो आपका purely जो है आपका selection जो होगा merit basis पे होगा जो की marks scored in academic qualification में जो marks होगा उसके अधार पे ठीक है higher qualification ते minimum qualification as per recruitment rule यह सारे के सारे आप को इसके मेरिट basis पे selection होना है तो इसी दो basis पे यहाँ पे selection होगा तो आप ध्यान से इस सारे के सारे important notice को जरूर पढ़े है apply करने से पहले और उसके बाद आगे जो भी हम बात कर लेते हैं LGBT criteria के तो candidate must be citizen of India होना चाहिए उसके बाद educational qualification age experience etc सारे के सारे फुल्फिल यहाँ पे ह देख सकते हैं आप यहाँ पी जो form है आपका खुल के आगया application form अब application form आपको यह मिल जाएगा यहाँ पर उसके बाद सारा का सारे डिटेल यहाँ पर application form का दिया आप देखते हैं कि application form में क्या क्या बढ़ना है तो सबसे पहले आप यह ध्यान आगे कि जो भी application form है वह आप आपको neatly filled करना है ठीक है या type करना है इसको ठीक है तो इसको type करना है उसको signed by the applicant on each page of the application अप्लिकेशन self-attested करना है ठीक है only its video format में ही send करना है attach करके email id पे ठीक है उसके बाद आप बात करने इसमें जो भी आपका document है वो भी attach करके यहाँ पे भेज देना है इसमें बाकि जित email id पे PDF के format में बना करके send कर देना है तो आज के वीडियो में इतना ही अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को like जरूर करें अपने दोस्तों के साथ आ सदा इस वीडियो को share कर दें और कोई भी डाउट हो तो comment जरूर करें इस वीडियो से लेटेड रहे चाहें पर तो चैन